हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं आपके अपने चैनल aim education Safar पर आशा करता हूं सभी लोग ठीक होंगे, अपने अध्ययन कार्य में जुटे होंगे। दोस्तों, आज का मेरा जो टॉपिक है वह भारतीय इतिहास का एक अति महत्वपूर्ण टॉपिक है। हाँ से यहाँ से हर वनडे एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि आप पीसीएस, UPSC, टीजीटी, पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि यहां से आपको एक या दो क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों, <clears throat> मेरे टॉपिक का नाम है सिंधु घाटी सभ्यता। क्या नाम है? सिंधु घाटी सभ्यता। तो आइए हम इसका अध्ययन करते हैं। अध्ययन करने से पहले आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि आप मेरे चैनल, चैनल को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं वो आप तक पहुंच सकें। और एक प्यारा सा कमेंट्स प्लीज जरूर किया करिए <clears throat> कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो देखिए, हम इसका अध्ययन करेंगे। इसका, इसमें चार से पांच वीडियो बनाऊंगा और मैं जो भी पढ़ाऊंगा आपको, सबसे महत्वपूर्ण बात है, जो भी पढ़ाऊंगा वो टोटल एनसीईआरटी पर आधारित होगा, जो सब कुछ एनसीईआरटी पर आधारित होगा। और मैं आपको फैक्चुअल के साथ साथ कंसेप्ट जरूर क्लियर करूंगा, आपके कंसेप्ट पढ़ाऊंगा, कंसेप्ट से आपके सारे बेस क्लियर हो जाएंगे, इससे फैक्ट भी आपको याद हो जाएंगे। यदि आप ठीक से इसका अध्ययन कर लेते हैं बगैर इसके स्किप किए हुए, तो मैं फिर दावे के साथ कह सकता हूं कि यहां से आपका कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो एनसीईआरटी पर आधारित होगा, सारे कंसेप्ट क्लियर कराऊंगा मैं और <clears throat> इससे सारे आपके फैक्ट क्लियर हो जाएंगे। आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आपको डेट है कि सोचते हैं कि इतिहास में जिस तरीके से डेट याद करते हैं, तो ऐसा आपको कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको सारे कंसेप्ट क्लियर करा दूंगा। तो देखिए दोस्तों, आइएगा हम इसका अध्ययन करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का पहला वीडियो बना चुका हूं, उसे आप जरूर जाके देख लें। ये आप इसका सेकंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि सिंधु घाटी सभ्यता का क्या भूमिका थी, भूमिका के बारे में बताया था मैंने। फिर इसकी उत्पत्ति कैसे हुई उसके बारे में बताया था मैंने आपको। उसके फिर उसका कालक्रम क्या था वो बताया था। आज मैं आपको बताऊंगा इसके विस्तार के बारे में बताऊंगा <clears throat> और इसके जो महत्वपूर्ण स्थल हैं, कौन-कौन से महत्वपूर्ण स्थल हैं, किस किस देश में हैं, उस देश के किस किस राज्य या प्रांत में हैं और उनकी क्या इंपोर्टेंसी है, ये सब मैं आज आपको बताऊंगा। तो आइए हम इसका अध्ययन करते हैं। टॉपिक का नाम समझ गए, जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको जो बता चुका हूं अब तक, जो फर्स्ट वीडियो मैंने बताया है वो थोड़ा सा ओवर भी बताऊंगा। मैंने आपको सिंधु घाटी सभ्यता की भूमिका के बारे में बताया था, भूमिका के बारे में बता, बताया था। उसके बाद मैंने आपको बताया था उत्पत्ति के बारे में बताया था, उत्पत्ति के बारे में बताया था। उसके बाद मैंने आपको जो बताया है कालक्रम के बारे में बताया था, ये मैं फर्स्ट वीडियो में बता चुका हूं आपको, ये टॉपिक मैं आपके फर्स्ट वीडियो में बता चुका हूं। आज का मेरा जो टॉपिक है वह है इसका विस्तार, सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार, और इसके बाद महत्वपूर्ण स्थल। आज मेरा जो टॉपिक रहेगा वो मोस्टली इसका विस्तार रहेगा और महत्वपूर्ण स्थल के बारे में रहेगा कि महत्वपूर्ण स्थल इसके कौन-कौन से थे, कहां पर थे, किस-किस राज्य में थे, किस-किस प्रांत में थे, ये मैं आज आपको बताने जा रहा हूं। आप मेरे साथ इसका आकर के महत्वपूर्ण तरीके से अध्ययन करिए। मैं जानता हूं यदि आप ठीक तरीके से इसका अध्ययन कर लेते हैं तो कोई भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, ये मुझे विश्वास है और दावा भी करता हूं मैं। आप एक दो, एक से दो बार इसका रिवीजन कर लेंगे बगैर स्किप, स्किप किए हुए, तो कोई क्वेश्चन इससे बाहर जाने की संभावना न के बराबर रहेगी। तो देखिएगा, इसे आप चाहे स्क्रीनशॉट ले लें। आज मैं बताऊंगा विस्तार, विस्तार बताऊंगा इसका विस्तार। तो मित्र देखिए, हम सबसे पहले एक भारत का छोटा सा अच्छा सा प्यारा सा मैप बनाते हैं। आप भी मेरे साथ एक भारत का मैप बनाइए जिससे सारे कंसेप्ट आपके बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। आप भी मेरे साथ इस तरीके से का एक मैप बनाइए। यदि आप ठीक से मैप बना लेते हैं तो आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आप भारत के मूल निवासी हैं। भारत का मैप आना आपको बहुत आवश्यक है। आप चाहे ज्योग्राफी पढ़ो या इतिहास पढ़ो, अगर आप मैप के द्वारा पढ़ते हैं तो आप बहुत अच्छा कर ले जाएंगे। एक ऐसा भारत का मैप बनाइए <clears throat> मेरे साथ। देखिए, जो सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार था वह मोस्टली इसका जो उत्तरी भाग था जम्मू कश्मीर में, ये जो क्षेत्र, ये जो स्थान था, ये जो स्थल था, इसे Manda कहते हैं। क्या कहते हैं? Manda. और Manda मित्र ये चिनाब नदी के तट पर था। ये सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल था Manda. अगर आपसे पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी बिंदु क्या था, तो आप बता सकते हैं Manda, जो जम्मू कश्मीर में था। आपको मैप से ही क्लियर हो रहा होगा ये जम्मू कश्मीर है और जम्मू कश्मीर में ये Manda स्थल था जो चिनाब नदी के तट पर था। यदि पूर्वी स्तर की बात की जाए मित्र, तो उत्तर प्रदेश के एक मेरठ जिला है, मेरठ जिले में एक स्थल था आलमगीरपुर। आलमगीरपुर, ये उत्तर प्रदेश का मेरठ जिला है। मेरठ में स्थान है आलमगीरपुर और ये यूपी में है और ये हिंडन नदी के तट पर था। जैसे पूर्वी स्थल था, सॉरी जो उत्तरी स्थल था वो चिनाब नदी के तट पर था, इसी तरीके से आलमगीरपुर है सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल, पूर्वी स्थल, वह हिंडन नदी के तट पर है। किस पर है? हिंडन नदी के तट पर है। और यदि इसका दक्षिणी बिंदु पूछा जाए तो ये महाराष्ट्र पड़ता है। महाराष्ट्र में एक नदी है बहती है गोदावरी, उसकी एक सहायक नदी है प्रवरा। प्रवरा के तट पर एक स्थल का नाम है demabad, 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 और ये प्रवरा नदी के तट पर था। यह सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणी बिंदु है demabad, और ये गोदावरी की सहायक नदी एक प्रवरा नदी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है प्रवरा नदी किसकी सहायक नदी है तो बता सकते हैं गोदावरी की। और ये महाराष्ट्र में है। कहां पर मित्र? महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में है। ये इसका सबसे दक्षिणी बिंदु है। उत्तरी कौन सा है? Manda है। पूर्वी कौन सा है? आलमगीरपुर है। demabad ये दक्षिणी बिंदु है, इसे आप ठीक से याद कर लेंगे। इसके बाद इसका अगर पश्चिमी बिंदु पूछा जाता है तो पश्चिमी बिंदु बता सकते हैं आप, सुतकांगेडोर है। कौन सा है? सुतकांगेडोर, सुतकांगेडोर है। और यह जो स्थल है वह पाकिस्तान का जो एक बलूचिस्तान प्रांत है उसके दक्षिणी बलूचिस्तान में है। कहां पर है? दक्षिणी बलूचिस्तान में है। तो यदि हम इसको मिलाएं इस तरीके से तो इसके विस्तार के बारे में पता चल जाएगा, इसके विस्तार के बारे में पता चल जाएगा, इसके आकार के बारे में पता चल जाएगा, इसके क्षेत्रफल के बारे में पता चल जाएगा। अब यहां से मित्र आपका एक पॉइंट तो क्लियर हो गया। एक सेकंड, ये जो सुतकांगेडोर है ये सबसे पश्चिमी बिंदु है और ये दास्क नदी के तट पर है। किस पर मित्र? दास्क नदी। क्योंकि अगर आप पीसीएस और UPSC ऐसे एग्जाम में टीजीटी ऐसे एग्जाम देते हैं तो नदियां दे दी जाएंगी एक साइड प्रसन्न में और उनके जो स्थल हैं वो दे दी जाएंगे और आपसे पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा सुमेलित है या सुमेलित नहीं है। इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप बता सकते हैं। मैंने जो स्थल थे वो कौन सी नदी के तट पर है वो आपको बताए। मैं जानता हूं कि ये आपको ठीक तरीके से याद हो गए होंगे, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी। तो मित्र देखिएगा इसका जो विस्तार है पश्चिम में, पश्चिम में आप देखेंगे पाकिस्तान में है, इधर आपका उत्तर में Manda है, पूर्व में आलमगीरपुर है, दक्षिण में demabad है। तो मित्र ये आपका एक पॉइंट क्लियर हो गया। देखिए, हाँ, इसका जो क्षेत्रफल है, इसका जो टोटल क्षेत्रफल है, जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उस समय केवल केवल 40 स्थलों की खोज की गई थी, तब इसका क्षेत्रफल लगभग लगभग 12 लाख वर्ग किलोमीटर था। तो आप लिख सकते हैं स्वतंत्रता के समय, स्वतंत्रता के समय के समय 40 स्थलों की, कितनी की, 40 स्थलों की खोज की गई थी, तब इसका क्षेत्रफल आप मेरे साथ नोट करते जाएं 12 लाख वर्ग किलोमीटर था। कितना था मित्र? 12 लाख किलोमीटर था। जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था 1947 में, तब तक लगभग सिंधु घाटी सभ्यता के 40 स्थलों की खोज की गई थी। इन 40 स्थलों, तब इसका क्षेत्रफल, सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल 12 लाख वर्ग किलोमीटर था। लेकिन जैसे ही अब वर्तमान की बात करते हैं, वर्तमान समय में समय में 1400 स्थल, कितने मित्र? 1400 स्थल खोजा चुके हैं। इसलिए इसका जो क्षेत्रफल है 20 लाख वर्ग किलोमीटर है। कितना मित्र? 20 लाख वर्ग किलोमीटर है, 20 लाख वर्ग किलोमीटर है। यह क्वेश्चन कभी-कभी फैक्ट के रूप में किसी भी एग्जाम पूछे जा सकते हैं, तो आप बता सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल है वो बयालीस सॉरी बीस लाख वर्ग किलोमीटर है। कितना है? 20 लाख वर्ग किलोमीटर है। इसे आप ठीक से अध्ययन कर लेंगे। तो देखिएगा, इसके बाद आपने नोट कर लिया होगा, आप मेरे साथ नोट करते चलें। अब देखिए, इस सिंधु घाटी सभ्यता की पूर्व से पश्चिम की लंबाई हम देखें, पूर्व से पश्चिम की लंबाई हम देखें तो इस तरीके से है। देखिए, इसका सबसे पहले आकार, ये इसका आकार है, ये आकार है। सिंधु घाटी सभ्यता का अगर आपसे आकार पूछा जाता है तो आप आकार में बता सकते हैं कैसा है, त्रिभुजाकार है मित्र, कैसा है? त्रिभुजाकार है। सिंधु घाटी सभ्यता का आकार कैसा है? त्रिभुजाकार है। यदि इसकी उत्तर से दक्षिण लंबाई देखें, उत्तर से दक्षिण लंबाई देखें, उत्तर से दक्षिण लगभग 1400 किलोमीटर है। कितनी है मित्र? 1400 किलोमीटर है। आपको क्लियर हो गया होगा इसकी उत्तर से दक्षिण जो लंबाई है मित्र वो लगभग लगभग 1400 किलोमीटर है। कितनी है? 1400 किलोमीटर है। अगर पूर्व से पश्चिम देखें, पूर्व से पश्चिम देखें, पूर्व से पश्चिम लंबाई 1600 किलोमीटर है। कितनी मित्र? 1600 किलोमीटर है। ये इसकी लंबाई कितनी है? 1600 किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण लंबाई 1400 किलोमीटर है। पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम लंबाई है वह 1600 किलोमीटर है। और इसका टोटल एरिया है वर्तमान समय में वो 20 लाख वर्ग किलोमीटर है। ये आपको क्लियर हो चुका होगा। यदि इसकी सिंधु घाटी सभ्यता की जो जलीय सीमा है, ये पूछा गया क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जलीय सीमा की लंबाई कितनी है, पूछा गया क्वेश्चन है पीसीएस में। तो आप देखेंगे गुजरात ये वाला क्षेत्र पड़ता है, गुजरात के बाद ये मोस्टली एरिया है, ये अरब सागर वाला एरिया है। कौन सा एरिया है? अरब सागर वाला। आपने भारतीय जो राजनीतिक मैप है उसे देखा होगा। तो जो जलीय सीमा की लंबाई है वो लगभग लगभग 1300 किलोमीटर है। जो जलीय सीमा की लंबाई है यहां से मापेंगे तो 1300 किलोमीटर है मित्र। ये मित्र क्वेश्चन पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो <clears throat> सीमा है वो जलीय सीमा की लंबाई कितनी है, तो आप बता सकते हैं 1300 किलोमीटर है। 1300 किलोमीटर, 1400 किलोमीटर और 1600 किलोमीटर। ये आप <clears throat> को मैप के माध्यम से आपका क्लियर हो चुका होगा कि जलीय सीमा की कितनी, जलीय सीमा की लंबाई कितनी है मित्र, 1300 किलोमीटर है मित्र। कितनी है? 1300 किलोमीटर है। इसका आकार त्रिभुजाकार है। पूर्व से पश्चिम लंबाई 1600 किलोमीटर है, उत्तर से दक्षिण लंबाई इसकी 1400 किलोमीटर है। ये आपको एकदम क्लियर हो गया होगा मित्र। अब देखिए आप इसे नोट कर लीजिए। अब मैं बताऊंगा आपको कि इसके स्थल विस्तार में ही इसके स्थल कहां कहां तक हैं, इसके स्थल कहां कहां तक हैं, ये आपको बताऊंगा। विस्तार में देखेंगे आप कि सिंधु घाटी सभ्यता है वो मोस्टली तीन देशों में पाई जाती है। कितने देशों में मित्र? तीन देशों में विस्तृत है। तीन देशों में सबसे पहले अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में मित्र इसके दो स्थल हैं। अफगानिस्तान में इसके दो स्थल हैं। स्थलों की संख्या कितनी है? दो। अगर आपसे पूछा जाता है सिंधु घाटी सभ्यता के कितने स्थल अफगानिस्तान में है तो बता सकते हैं दो हैं। कौन कौन से हैं वो आपको बताता हूं। इनमें सबसे पहले मुंडीगाक, मुंडीगाक कौन से हैं मित्र? मुंडीगाक है। दूसरा है, दूसरा है सुरतगोई, सुरतगोई। सिंधु घाटी सभ्यता के केवल दो स्थल, केवल दो स्थल हैं, वह अफगानिस्तान में है। इनका नाम क्या है? मुंडीगाक और सुरतगोई। उसके बाद देखेंगे पाकिस्तान में, पाकिस्तान में कितने स्थल हैं, पाकिस्तान में कितने स्थल हैं, तो आप बता सकते हैं कि पाकिस्तान में 475 स्थल, कितने हैं? 475। और 475 स्थल ये आपके मोस्टली पाकिस्तान के पंजाब प्रांत, सिंध प्रांत और उसके बाद बलूचिस्तान, बलूचिस्तान में फैले हुए हैं। पाकिस्तान में कितने स्थल हैं? 475 स्थल हैं। और पाकिस्तान के तीन प्रांत पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में फैले हुए। अभी आपको मैप के द्वारा मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो भारत है, भारत में कौन-कौन से स्थल हैं। मैंने आपको बताया तीन देशों में फैले हुए। किन देशों में? इसका विस्तार तीन देशों में है। अब हम देखते हैं भारत में कि भारत में कितने स्थल हैं। वहां मैं स्पेस नहीं है इसलिए नहीं बना पा रहा हूं। तो भारत में देखेंगे सबसे पहले जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में इसके स्थल हैं। उसके बाद नीचे उतर के आएंगे पंजाब, पंजाब में इसके स्थल हैं। उसके बाद हरियाणा, हरियाणा में इसके स्थल हैं। उसके बाद देखेंगे आप राजस्थान, राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल हैं। उसके बाद देखेंगे गुजरात, गुजरात में इसके स्थल हैं। गुजरात भारत का ऐसा राज्य है जिसमें सिंधु घाटी सभ्यता के सबसे अधिक स्थल हैं। अगर आपसे पूछा जाता है, आप ये बताइए कि सिंधु घाटी सभ्यता के सबसे अधिक स्थल, सबसे अधिक मात्रा में, संख्या में स्थल किस राज्य में है, तो आप बड़े आराम से बता सकते हैं गुजरात राज्य में। किस राज्य में? गुजरात राज्य में सबसे अधिक इसके स्थल हैं। उसके बाद देखेंगे आप महाराष्ट्र में भी है, महाराष्ट्र में भी इसके स्थल हैं। और उसके बाद देखेंगे आप उत्तर प्रदेश में भी इसके स्थल हैं, उत्तर प्रदेश में भी मित्र इसके स्थल हैं। तो आपने देखा कि अफगानिस्तान में इसके दो स्थल हैं, मुंडीगाक और सुरतगोई। अफगानिस्तान में दो स्थल हैं, मुंडीगाक और सुरतगोई। पाकिस्तान में 475 स्थल हैं। पंजाब और कौन कौन से प्रांत में है? पंजाब में है, सिंध में, बलूचिस्तान में। अच्छा, भारत में कितने स्थल हैं? तो भारत में इसके जो स्थल हैं 925 स्थल हैं। कितने भारत में? 925। अगर भारत में इसकी संख्या पूछी जाती है तो आप बता सकते हैं कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के लगभग लगभग 975 स्थल हैं, 925 स्थल हैं। आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर नोट कर लीजिए इसको, ताकि आपका ये बेस एकदम क्लियर हो जाए। इसका ये बेस आपका क्लियर हो जाए, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हमारी सभ्यता, हमारी सिंधु घाटी सभ्यता अपने समय की एक सर्वश्रेष्ठ सभ्यता थी। मैंने आपको बताया था कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वह मेसोपोटामिया या सुमेरियन, एक ही नाम है, एक सभ्यता के नाम है, और मिस्र की सभ्यता का लगभग लगभग बारह गुना थी। यदि हम अकेले की बात करें तो सुमेरियन या मेसोपोटामिया की लगभग के क्षेत्रफल की लगभग बीस गुना अधिक थी। तो इसका विस्तार काफी अधिक था। <clears throat> ये उस समय की सबसे डेवलपमेंट, सबसे विकसित सभ्यता थी। आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इसका। तो देखिए, अगर हम बात करें तो ये मेसोपोटामिया की, मेसोपोटामिया की बारह, सॉरी बीस गुना थी, अकेली बीस गुना थी। और अगर इसमें हम मिस्र या नील की सभ्यता और जोड़ देते हैं, मिस्र की सभ्यता जोड़ देते हैं, तो इन दोनों का कि लगभग बारह गुना थी। इतना इसका क्षेत्रफल विस्तृत था, तीन देशों में थी और सभ्यता केवल एक ही देश में थी। ये केवल वर्तमान में तीन देशों में स्थित थी। कौन कौन से देश थे, देश थे वो आपको मैंने बता दिया है। तो मित्र, ये मैंने आपको इसके विस्तार के बारे में बताया। अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं वो इसके जो महत्वपूर्ण स्थल हैं उनके बारे में बताऊंगा। महत्वपूर्ण स्थल कौन कौन से राज्य में, कौन कौन से राज्य में, कहां कहां पर है, वो आप मैं बताऊंगा। तो आप एक काम करिए, मेरे साथ फिर एक बार भारत का मैप बनाइए अच्छा सा, ताकि आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाए। अब मैं आपको इसका जो महत्वपूर्ण स्थल है वो बताऊंगा। महत्वपूर्ण स्थल मैंने आपको देखो मित्र, इसकी भूमिका बताई, उत्पत्ति बताई, इसकी कालक्रम बता दिया, इसका विस्तार बता दिया। अब मैं जो बता रहा हूं वो इसके महत्वपूर्ण स्थलों के बारे में बताऊंगा। आप हेडिंग बना लें, महत्वपूर्ण स्थल।
स्थल कौन कौन से हैं वो आप मेरे साथ एक भारत का मैप बनाएं प्यारा सा। मैं आपसे फिर कहूंगा दोस्त कि यदि आप इस वीडियो को बगैर इसके किए हुए देख लेते हैं तो कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मैं जो आपको पढ़ा रहा हूं वो टोटल एनसीईआरटी पर बेस पर आधार पढ़ा रहा हूं। तो आइए इसका अध्ययन करते हैं। देखिए, सबसे पहले आप मेरे साथ भारत का मैप बनाएं। आप मेरे साथ इस तरीके से भारत का मैप बनाएं। एक दो बार प्रैक्टिस करोगे तो मित्र सब कुछ सीख जाओगे। हंड्रेड परसेंट तो कंप्यूटर के अलावा कोई नहीं बना सकता। आप भी मेरे साथ इस तरीके का मैप बनाएं। यदि आप मैप के द्वारा कोई भी चीज का अध्ययन करते हैं तो आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके साथ आपको सारे राज्य जो भारतीय राज्य हैं उनकी सीमा, तटीय सीमा, स्थल वगैरह सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आइए इसका हम अध्ययन ठीक से करते हैं। देखिए, इस तरीके का एक भारतीय मैप बनाइए। इधर आपका एक पाकिस्तान देश है, अपना पड़ोसी, अपना तो नहीं कह सकते, ये हरामखोर है। इधर ये अफगानिस्तान है, इस तरीके से ये है, ये पाकिस्तान है, ये अफगानिस्तान है मित्र, लिख देता हूं, अफगानिस्तान है, ये पाकिस्तान है। पाकिस्तान का ये वाला क्षेत्र है, पाकिस्तान का ये वाला क्षेत्र है मित्र, ये बलूचिस्तान है। कौन सा है ये क्षेत्र? बलूचिस्तान है। ये सिंध प्रांत है और ये पंजाब है, ये पंजाब है, ये सिंध है, ये बलूचिस्तान है। कौन सा है? बलूचिस्तान। फिर एक बार देखिए, ये बलूच पाकिस्तान देश है, पाकिस्तान में ये बलूचिस्तान है, ये सिंध प्रांत है, ये पंजाब है और ये उत्तर पश्चिम प्रांत है। पाकिस्तान का उत्तर पश्चिम प्रांत है। पाकिस्तान का ये वाला क्षेत्र बहुत डेवलप है, पंजाब वाला। तो देखिएगा, ये अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान में मित्र दो स्थल हैं। अफगानिस्तान में मैंने आपको बताए थे कि अफगानिस्तान में दो स्थल हैं, एक मुंडीगाक, मुंडीगाक, दूसरा स्थल है सुरतगोई, सुरतगोई। पाकिस्तान में दो स्थल हैं, मुंडीगाक और सुरतगोई। उसके बाद देखेंगे कि पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान प्रांत है, यहां पर तीन स्थल हैं। यहां पर स्थल है एक, दो, तीन। बलूचिस्तान के वो भी दक्षिणी बलूचिस्तान में यहां पर तीन स्थल हैं जो आपको बताने जा रहा हूं मैं। इसमें सबसे पहले है सुतकांगेडोर, जो सबसे पश्चिमी स्थल था, सुतकांगेडोर। ये कहां पर है मित्र? आपको क्लियर हो रहा होगा, ये पाकिस्तान के दक्षिणी बलूचिस्तान में है। कहां पर है? दक्षिणी, दक्षिणी बलूचिस्तान में है। उसके बाद नंबर दो पे आता है आपका बालाकोट, बालाकोट। उसके बाद तीसरे स्थान पर, स्थान पर है डावरकोट। ये क्लियर आपको होगा कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में मैंने आपके तीन स्थल बताए, सुतकांगेडोर, बालाकोट और डावरकोट। क्वेश्चन पूछा जाता है कि डावरकोट निम्न में से कहां पर है, तो आप बता सकते हैं ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है, बालाकोट बलूचिस्तान में और सुतकांगेडोर बलूचिस्तान में है। यहां पर केवल जो महत्वपूर्ण जो स्थल है उनके बारे में आपको बता रहा हूं मैं। <clears throat> उसके बाद देखिएगा, यदि आपसे सिंधु प्रांत पूछा जाता है, यदि आपसे सिंधु प्रांत में पूछा जाता है तो आप बता सकते हैं सिंधु प्रांत। ये कौन सा है? सिंधु प्रांत है, पाकिस्तान का सिंधु प्रांत है। सिंधु प्रांत में कौन कौन से स्थल हैं वो आपको बताता हूं मैं। पाकिस्तान के सिंध प्रांत, ये मित्र कौन सा है? सिंध प्रांत, और ये पंजाब है। तो सिंधु प्रांत में कौन कौन से स्थल हैं तो आप नोट कर लीजिए। mohanjodhado, सिंध प्रांत में कौन से है? mohanjodhado है। सबसे पहले क्या है? mohanjodhado है। उसके बाद कोट दीजी, ये भी आपका सिंध प्रांत में है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में कोट दीजी। आमरी, आमरी, उसके बाद अली मुराद। देखिए पाकिस्तान के सिंध प्रांत में mohanjodhado, कोट दीजी, आमरी, अली मुराद, ये पाकिस्तान में है। कहां पर है? पाकिस्तान में है। नाल कुल्ली, नाल कुल्ली, ये जो स्थल हैं ये कहां पर है मित्र? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। mohanjodhado, कोटदीजी, आमरी, एक बार फिर देखिए, पाकिस्तान के सिंध प्रांत में mohanjodhado, कोटदीजी, आमरी, अली मुराद, नाल, कुल्ली, ये जो स्थल हैं सिंधु घाटी सभ्यता के, वह पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। किस प्रांत में है? सिंध प्रांत में। एक बार फिर देखिए, mohanjodhado, कोटदीजी, आमरी, अली मुराद, नाल, कुल्ली, ये कहां पर है मित्र? ये आपके पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। अब देखते हैं हम पंजाब में कौन कौन से हैं। पंजाब में कौन कौन से हैं, पंजाब में कौन कौन से स्थल हैं, आप नोट कर लीजिए मेरे साथ <clears throat> कि पाकिस्तान के सबसे पहले hadappa स्थल। hadappa कहां पर है? hadappa आपका पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है। उसके बाद जलीलपुर, डेरा इस्माइल खां, डेरा इस्माइल खां, रहमान डेरी, ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है। चकरपुरवाने, चकरपुरवाने, ये मित्र स्थल हैं पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में है, जो महत्वपूर्ण स्थल बता रहा हूं। अगर आपसे पूछा जाता है कि hadappa किस प्रांत में है पाकिस्तान के, तो आप बता सकते हैं पंजाब प्रांत में है। कहां पर है? पंजाब प्रांत में है। जलीलपुर, जलीलपुर ये पंजाब में है। डेरा इस्माइल खां, रहमान डेरी, चकरपुर वाले, ये स्थल हैं सिंधु घाटी सभ्यता के, एग्जाम में पूछे जाते हैं, यहां से क्वेश्चन बनते हैं मित्र। आप इनको ठीक से एक या दो बार अध्ययन कर लेंगे, देख लेंगे, रिवीजन कर लेंगे, तो मैं जानता हूं आपको सारे क्वेश्चन याद हो जाएंगे। याद करने का सबसे अच्छा तरीका है, जिस तरीके से मैंने ये मैप बना करके आपको पढ़ाया है उसी तरीके से आप इसे नोट कर लेंगे, एक दो बार आप भी प्रैक्टिस कर लेंगे, तो यहां से कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटेगा नहीं। अब हम लोग भारत की तरफ चलते हैं, तो देखिएगा जम्मू कश्मीर, उसके बाद पंजाब है, हिमाचल प्रदेश है, ये ये पंजाब हो गया, ये हरियाणा हो गया, ये राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, ये उत्तरा उत्तर प्रदेश हो गया, ये गुजरात हो गया मित्र, यहां पर ये महाराष्ट्र हो गया, इस तरीके से देखेंगे, ये जम्मू कश्मीर हुआ, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र, इन राज्यों में मोस्टली जो स्थल पाए जाते हैं उनके बारे में बताऊंगा। आप एक काम करिए प्लीज मेरे मित्र, आ, आप इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं जो भारतीय राज्य बताऊं उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आए। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। तो देखिए मित्र, इसमें सबसे पहले इसमें सबसे पहले जो जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर में कौन कौन से स्थल है वो बताऊंगा मैं। सबसे पहले Manda, कौन सा है मित्र? Manda, ये सबसे उत्तरी स्थल है, मैं आपको बता चुका हूं। उसके बाद बुर्जाहोम, बुर्जाहोम ये किस प्रांत में है? ये दोनों जम्मू कश्मीर में है। किसमें मित्र? जम्मू कश्मीर में है। उसके बाद हम देखेंगे पंजाब प्रांत में, पंजाब प्रांत में कौन कौन से स्थल हैं उसके बाद उन्हें हम देखेंगे। तो पंजाब प्रांत में रोपड़, रोपड़ मित्र बहुत पूछा जाता है, रोपड़ बहुत पूछा जाता है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। संघोल, दूसरा है संघोल, ये भी एग्जाम की दृष्टि से पूछा जाता है पंजाब में जो भी है। फिर उसके बाद चकवाड़ 86, 86, चकवाड़ 86, ये सब ये मोस्टली पंजाब प्रांत में है। कहां है मित्र? पंजाब प्रांत में है। तो एक बार देखिएगा, जम्मू कश्मीर में Manda और बुर्जाहोम, पंजाब में आपके रोपड़, भारतीय पंजाब में बात कर रहा हूं मैं, भारतीय पंजाब के में रोपड़ है, संगोल है, चकवाड़ 86, चकवाड़ 86 पूछा गया है किस राज्य में, संगोल ही पूछा गया है, रोपड़ ही पूछा गया है। आप इनको एक दो बार अध्ययन करिए। उसके बाद देखेंगे मित्र हम लोग, ये आपका हरियाणा है। कौन सा है? हरियाणा। हरियाणा, हरियाणा में बनावली बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, बनावली। उसके बाद राखीगढ़ी, राखीगढ़ी पूछा जाता है, बनावली कहां पर है, राखीगढ़ी कहां पर है। मिताथल, मिताथल पूछा गया है। बालू, बालू स्थल का नाम है। कुनाल, तो हरियाणा में देखेंगे मित्र हम, जो मैंने रेड से इंगित किया है वो हरियाणा में है। बनावली, राखीगढ़ी, मिताथल, बालू, कुनाल। एक बार फिर देखिएगा, जम्मू कश्मीर में Manda, बुरजाहम, पंजाब में रोपड़, संगोल, चकवाड़ 86, हरियाणा में बनावली, राखीगढ़ी, मिताथल, बालू, कुनाल, ये हरियाणा में है। उसके बाद देखेंगे हम उत्तर प्रदेश में कौन कौन से हैं। उत्तर प्रदेश में कौन कौन से हैं, हम लोग यूपी में लेके चलते हैं। तो उत्तर प्रदेश में एक जिला है सहारनपुर। सहारनपुर में मित्र, हालांकि आगे बताऊंगा मैं भी, उत्तर प्रदेश का एक जिला है सहारनपुर। यहां पर बड़ा गांव, बड़ा गांव और हुलास, बड़ा गांव और हुलास। देखिएगा उत्तर प्रदेश में एक जिला है सहारनपुर, वहां पर दो स्थल पाए गए हैं, बड़ा गांव और हुलास। और यहीं पर ही एक उत्तर प्रदेश का एक और जिला है जो मेरठ है, उसमें एक स्थल मिला है जिसका नाम है आलमगीरपुर। आलमगीरपुर। तो उत्तर प्रदेश में तीन बड़े स्थल पाए गए हैं, सहारनपुर में बड़ागांव और हुलास, सहारनपुर में बड़ागांव और हुलास, और मेरठ में आलमगीरपुर। आलमगीरपुर की विशेषता मैंने आपको यह बताई थी, यह सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है और हिंडन नदी के तट पर है। अब देखेंगे हम राजस्थान में, राजस्थान में कौन कौन से स्थल हैं वो देखेंगे। तो राजस्थान में एक स्थल है कालीबंगा। कौन सा मित्र? कालीबंगा है। कालीबंगा है जिसका अर्थ होता है काले रंग की चूड़िया, और ये राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। कहां पर है? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिला, आपने देखा होगा राजस्थान के जिले हैं, उसमें एक जिला है हनुमानगढ़, वहां पर ये कालीबंगा है। काले रंग, कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां। यहां पर जुते हुए खेत के साथ छिपाए गए हैं, वो मैं नेक्स्ट आपको वीडियो में बताऊंगा। उसके बाद मित्र देखते हैं हम, यह आपका महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणी स्थल है जिसका नाम है demabad. क्या है मित्र? demabad. और demabad ये प्रवरा नदी के तट पर है। किस पर है? प्रवरा नदी के तट पर है। और सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणी पॉइंट है ये। कौन सा है? सबसे दक्षिणी पॉइंट। अब देखते हैं हम लोग केवल एक राज्य बचा, गुजरात। गुजरात में कौन कौन से स्थल हैं? तो गुजरात में जो स्थल है उसको दो भागों में बांटा जाता है, एक तो कच्छ की खाड़ी वाले क्षेत्र और एक खंभात की खाड़ी वाले क्षेत्र। और हम राज्य देखते हैं गुजरात। गुजरात भारत का ऐसा राज्य है जहां पे सबसे ज्यादा स्थल पाए जाते हैं, तो आप लिख सकते हैं सर्वाधिक स्थल।
सर्वाधिक स्थल। तो यहां पर जो स्थल है वो दो भागों में बांटे जाते हैं। एक तो कच्छ की खाड़ी वाले, कच्छ की खाड़ी, और एक खंभात की खाड़ी, खंभात की खाड़ी। कच्छ की खाड़ी वाले स्थल और खंभात की खाड़ी वाले स्थल। तो मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले कच्छ की खाड़ी वाले स्थल। कच्छ की खाड़ी में कौन कौन से स्थल पाए जाते हैं वो बताऊंगा मैं। सबसे पहले dholaveera. dholaveera कहां पाया जाता है? कच्छ की खाड़ी में, गुजरात प्रांत के कच्छ की खाड़ी में पाया जाता है। फिर उसके बाद देखेंगे dholaveera के बाद देसलपुर। कौन सा है मित्र? देसलपुर है। उसके बाद सुरकोटड़ा, सुरकोटड़ा। तो मोस्टली गुजरात में कच्ची खाड़ी में dholaveera, देसलपुर, सुरकोटड़ा तीन स्थल पाए जाते हैं। उसके बाद देखते हैं हम खंभाती खाड़ी में कौन कौन से स्थल हैं। इसमें सबसे पहले lothal. lothal बहुत पूछा जाता है, एग्जाम की दृष्टि से छपने वाला क्वेश्चन है, किस राज्य में है? रंगपुर, भगवतराव, ये मित्र पूछे जाते हैं सभी स्थल। भगवतराव, मेघम, कुंतासी, ये आपके खंभाती खाड़ी में है। और शिकारपुर, शिकारपुर। तो देखिएगा गुजरात में, गुजरात सिंधु घाटी सभ्यता का एक ऐसा स्थल है जो भारत में सबसे अधिक सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल पाए जाते हैं। इसको मैं दो भागों में बांटा था, कच्ची खाड़ी, कच्ची खाड़ी में dholaveera, देसलपुर और सुरकोटला, ये कच्ची खाड़ी में है। उसके बाद देखें खंभाती खाड़ी, खंभाती खाड़ी में lothal है, रंगपुर है, भगवतराव है, मेघ-, मेघम है, कुंतासी और शिकारपुर है। शिकारपुर, कुंतासी, मेघम, भगवतराव, रंगपुर और lothal, ये आपकी खंभाती खाड़ी में है। मित्र मैंने आपको इसके बारे में अध्ययन कराया जो महत्वपूर्ण स्थल थे उसके बारे में। अब क्या-क्या विशेषता है इनकी, उनके बारे में बताऊंगा, वो नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज के लिए इतना ही है, लेकिन आप लोगों से मेरी गुजारिश है कि मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं, रात में इस समय लगभग तीन बजे हुए हैं, आपके लिए इतनी शिद्दत से मेहनत कर रहा हूं, आप लोगों से मेरी गुजारिश है प्लीज आप मेरे चैनल को अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए और ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। यदि आप इसे ठीक से अध्ययन कर लेते हैं तो कोई भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा, जिस तरीके से मैंने पढ़ा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर मिलता हूं, तैयार रहिए। Thank you, धन्यवाद।